राम राम ज्यान गठ्री में आपका स्वागत है अनमूल भज्णों और रोचिक जानकारी का आनन लेने के लिए हमारे चानल को लाइक, शेर अन सब्सक्राइब करें धन्यवाद आपका दिन मंगल मैं हो हरे कृष्णा, राधे राधे दोस्तों, अब मैं माग मास के बार्मे धैकी कता कहने जा रही हूँ बढ़ विश्णु भगवाने की जै ये मदूत कहने लगा कि हे वेश्य मनुष्य को सदेव शालिक राम की शिला में तथा वरज या कीट गोमती चकर में भगवान वासु देव का पूजन करना चाहिए क्योंकि सब पापों का नाश करने वाले, सब पुन्य को देने वाले, तथा मुक्ति परदान करने वाले भगवान विश्णु का इसमें निवास होता है जो मनुष्य शालिक राम की शिला या हरी चकर में पूजन करता है वे अनेक मंत्रों का फल प्राप्त कर लेता है जो फल देवताओं को निग्रुन ब्रह्मा की उपासना में मिलता है वही फल मनुष्य को भगवान शालिग्राम का पूजन करने से यमलोग को नहीं देखने देता बगवान को लक्षमी जी के पास अत्वा वेखुंड में इतना अनद नहीं आता जितना शालिग्राम की शिला या चक्र में निवास करने में आता है स्वान कमल युक्त क्रोडो शिवनिंग के पूजन से इतना फल नहीं मिलता जितना एक दिन शाली ग्राम के पूजन से मिलता है बक्ति पूरवक शाली ग्राम का पूजन करने से विश्म लोक में वास करके मनुशे चकरवत्ती होता है काम, क्रोध, लोब, मो, अहंकार से युक्त होकर भी मनुशे शाली ग्राम का पूजन करने से वे खुण में रुवेश करता है जो सदेव शाली ग्राम का पूजन करते हैं वे प्रले काल तक स्वर्ग में वास करते हैं जो दिक्षा, नियम और मंत्रों से चक्र में बली देता है वेहनिश्य करके विशुन लोग को प्राप्त होता है जो शालिगराम के जल से अपने शरीर को अविशेक करता है वेमानो संपूर्ण तीर्थों में सनान करता है गंगा, रेवा, गोलावरी सब का जल शालिगराम में वास करता है जो मिनुष्य शालिगराम की शीला के सनमुख अपने पिता का शराद करता है उसके पितर कई कलप तक स्वर्ग में वास करते हैं जो लोग नित्य शाली ग्राम की शिला का जल पीते हैं, उनके हजारों हजारों बार पंच गवे पीने से क्या प्रियोजन। यदि शाली ग्राम की शिला का जल पिया जाए, तो सहसों तीर्थ करने से क्या लाग। जहां पर शाली ग्राम में वह स्तान तीर्द स्तान के समान ही है, वहाँ पर किये गे संपूण, दान, होम, करोड़ों फल को प्राप्थ होता है, जो एक बूंद भी शाली ग्राम का जल पीता है, वह माता के स्थनों का दुग्दपान नहीं करता, अतात गर्भाशे में नहीं आता शाली ग्रामशिला में जो कीड़े मकोड़े एक कोस के अंतर में मरते हैं वह भी बेखुंड को प्राप्त होते हैं जो फल वन में तब करने से प्राप्त होता है वही फल भगवान को सदेव समरन करने से प्राप्त होता है मोवश अनेक प्रकार के गोर पाप करने वाला मनुश्य भी भगवान को परणाम करने से नर्क में नहीं जाता संसार में जितने तीर्थ और पुने स्थान है भगवान को परणाम करने से नर्क में नहीं जाते और भगवान के केवद नामात्र के कारण से ही प्राफ्त हो जाते हैं बुल माग मास महतम की जै विश्णु भगवान की जै श्री किष्ण गोविंद हरे मुरारी एनात नारायन वासुदेवा श्री किष्ण गोविंद हरे मुरारी एनात नारायन वासुदेवा